एक साहसी राजा और साहसी चित्रकार की कहानी आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। नमस्कार, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी ही मोटिवेट कर देने वाली है, बड़ी ही शिक्षाप्रद कहानी है कि हमें मुसीबत के समय पे धैर्य से काम लेना चाहिए। काम बनकर ही रहता है, कभी हमारी हार नहीं होती है, विजय ही होती है। तो आइए कहानी के माध्यम से समझते हैं। दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं। एक समय की बात है, एक राज्य में एक बड़ा ही शक्तिशाली राजा का शासन था। वह राजा अपने लोगों को हमेशा चाहते थे। उनके तीज त्योहार हों, उनके अनुष्ठान हों, कुछ दान पुण्य का काम करना, वह हमेशा लोगों के बीच में ऐसा कुछ करते ही रहते थे जिससे उनमें और लोगों में जुड़ाव रहे। राज्य की सीमाओं के विस्तार के लिए उन्होंने कई प्रयास किए थे। शत्रुओं को धूल चटाया था, अतः खुद भी वह युद्ध किया करते थे। और अभी कुछ ही समय बीता था, युद्ध से वो लौट ही रहे थे जीत करके। युद्ध में उन्होंने अपने एक टांग और एक आंख को खो दिया था। लेकिन दोस्तों, कोई मलाल नहीं था उन्हें, क्योंकि वो वीर थे, पराक्रमी थे। अपने महल में आराम करते थे, घूमते थे, टहलते थे। महल के एक ऐसे कोने में पहुंच जाते हैं टहलते हुए, जो कोना बड़ा खाली पड़ा हुआ था। उन्होंने जब उस कोने को देखा, उनके मन में कुछ इच्छा हुई कि यहाँ पर कोई चित्रकारी होनी चाहिए और इसके लिए उन्होंने अपने लोगों से कहा कि डुंगडुंगी पिटवा दी जाए और कहा जाए कि राज्य भर के जो भी कुशल चित्रकार हैं वो आएं और यहाँ पर एक तस्वीर में कहूँगा वो बनाना होगा और वह यहाँ पे लगाया जाएगा। वो चित्रकारी यहाँ पे मुझे चाहिए। सभी लोगों को जब ये सूचना मिली चित्रकारों को, तो लोग पहुँचते हैं, चित्रकार लोग वहाँ पहुँचते हैं। सबको बताया जाता है कि आप सभी का यहाँ स्वागत है। आप सभी को, आप सभी में जो भी अच्छा चित्र बनाएगा उसको उचित इनाम दिया जाएगा। जो अब सब चित्रकार लोग सोच रहे थे कि इनाम तो मिलेगा, वो तो ठीक है, अच्छा बनाएंगे यह भी ठीक है, बनाना क्या है। अब राजा बोलते हैं उठ करके और कहने लगे कि तुम्हें मेरी चित्रकारी बनानी है और ध्यान रहे कि जो तुम मेरी चित्रकारी बनाओ तो वो मुझे अच्छी लगनी चाहिए, यदि नहीं लगी तो मैं तुम्हें दंडित कर दूंगा और लगी तो मोह मांगा इनाम तुम्हारा तुम्हें जरूर दूंगा।
यह बात सुनकर के कुछ चित्रकार लौट गए और कुछ ना कुछ बहाना बनाने लगे। कहने लगे कि ये काम मुझे नहीं आता है, मुझे ये काम है। कोई कहने लगा मुझे कुछ और काम है। कुछ ने जिन्हें हौसला थोड़ा बहुत था उन्होंने अपने हौसले को साधा भी। उनके मन में भी जो डर था कि घर गया कि कहीं ऐसा ना हो हम दो चार पांच जाने हैं, किसी एक की चित्रकला का चुनाव हो जाए और बाकियों को मृत्यु दंड दे दिया जाए। तो सब लोग जितने वहाँ खड़े थे कुल मिलाकर के वहाँ से लगभग भाग ही गए। एक वहाँ रहा, राजा उसे देख रहा था। राजा सोच में पड़ गया कि वहाँ दिलेर मालूम होता है कि उससे पूछते क्या तुम बना सकते हो। कहता है निश्चित ही महाराज मैं बना सकता हूँ। तो राजा उससे कहते हैं लेकिन ध्यान रहे यदि अच्छी नहीं लगी तो मैं तुम्हें मृत्यु दंड भी दे सकता हूँ, और अब अकेले तुम ही हो, इसलिए तुम पर और नियम लागू होता है। यदि मुझे अच्छी नहीं लगी तो मैं किसी दूसरे को नहीं देखूंगा, तुम्हें ही देखूंगा और दंडित करूंगा। बोलो तैयार हो? वो तैयार हो जाता है, यानी दोहरी चुनौती लेता है कि एक तो अच्छा बनाए, दूसरा वो काम करेगा, उसका कोई बहाना नहीं था। कहते ठीक है वो बनाओ, आवश्यक चीज़ें, सामग्री, धन इत्यादि जो भी चाहिए होता है वो दे दिया जाता है, कच्छ भी दे दिया जाता है, आराम से बनाता है। और जब चित्रकार को जो चित्रकार उसने बनाई थी उसको बुलाया जाता है, क्या बन गई? तो कहता है हाँ बन गई। उसको जब दरबार में पेश करता है ना अपनी चित्रकारी और जो राजा और राज दरबार के लोग और जो अन्य चित्रकार जो भाग गए थे वो सभी देखते देख करके हैरान हो जाते। राजा उस चित्र कला को देख करके बहुत बहुत खुश होते हैं और उसे कहते हैं कि जो तुम कहोगे वो तुम्हारा, और उसमें पता है क्या बना था। उसमें उसने राजा की वीरता को ही प्रदर्शित कर दिया था, जो उन्हें प्रिय भी था, उनका स्वभाव भी था। उसने उन्हें शत्रुओं पर धावा बोलते हुए, निशाना लगाते हुए, घोड़े को उछलते हुए दिखाया था, जिसमें वो एक तीर से दुश्मन पर निशान लगा रहे थे, जिससे एक आंख बंद थी और जो आंख खराब थी वो आंख उसने बंद दिखा दिया। जो पैर कटा हुआ था वो उल्टा पैर था, बायां पैर था, इस वजह से वो घोड़े के ऊपर की तरफ हो गया और पैर दिखा नहीं। यानी जो उसने चित्रकारी की ईमानदारी भी थी, झूठ नहीं था, अच्छा भी था, इसलिए इसको मोहमांगा इनाम दिया गया और उस चित्रकला को पसंद किया गया। इसे कहते हैं चुनौतियों में अवसरों को खोज लेना। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, मोटिवेट करने वाली कहानी के साथ। तब तक के लिए सभी भक्तों को जय श्री राधे।